नमस्कार, स्वागत है आप सभी का A1 TV में। मैं हूं आपके साथ उमंग माथुर और आप देख रहे हैं ए वन उत्तर प्रदेश। आइए बुलेटिन की शुरुआत करेंगे, लेकिन पहले नजर डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर। मुरादाबाद दौरे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ डिप्टी एस पी की पासिंग आउट परेड के लिए सलामी, आवंटियों को भवनों की सौंपी चाबियां। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी कांग्रेस, प्रियंका गांधी वाड्रा ने महिलाओं के लिए जारी किया घोषणा पत्र, फ्री बस यात्रा और नौकरी में चालीस प्रतिशत हिस्सेदारी देने का किया वादा। सपा मुखिया अखिलेश यादव का बड़ा ऐलान, नहीं लड़ेंगे उत्तर प्रदेश विधानसभा का चुनाव, सियासी गलियारों में चर्चाओं का दौर शुरू। उत्तर प्रदेश के जौनपुर में बदलापुर पुलिस की कार्रवाई, अवैध पटाखा कारोबारियों पर कसा शिकंजा, सात क्विंटल पैंसठ किलो विस्फोटक सामग्री जब्त, एक गिरफ्तार। अयोध्या में दिव्य दीपोत्सव का शुभारंभ, त्रेता युग से सजी रामनगरी तीन नवंबर से होगा मुख्य आयोजन। अब आइए खबरों पर नजर डालते हैं विस्तार से। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुरादाबाद दौरे पर रहे, जहां वे doctor B R Ambedkar police academy मैदान में आयोजित पासिंग आउट परेड में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस पासिंग आउट परेड के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस को बहत्तर डिप्टी एस पी मिल गए हैं। इसमें सत्रह महिला डिप्टी एस पी शामिल हैं। पासिंग आउट परेड की सलामी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ली। जानकारी के लिए बता दें कि अलीगढ़ की सुकन्या शर्मा सर्वांग सर्वोत्तम रही। उन्हें मुख्यमंत्री ने स्वॉर्ड ऑफ ऑनर भी दिया। गौरतलब है कि doctor B R Ambedkar police academy में डिप्टी एस पी के छियासीवें बैच की ट्रेनिंग बीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को शुरू हुई थी। आउटडोर और इंडोर का कड़ा प्रशिक्षण पूरा करने के बाद नए अफसर ड्यूटी के लिए अब तैयार हो चुके हैं। इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पास आउट हुए डिप्टी एस पी को कर्तव्य निष्ठा की शपथ दिलाई।
साथ ही साथ अलीगढ़ निवासी सुकन्या शर्मा को सर्वांग सर्वोत्तम समेत तीन पुरस्कार दिए। आउटडोर में विवेक जावला और इंडोर में सुकन्या पहले स्थान पर रहे। इस दौरान पुलिस अकादमी के A D G Jai Narayan Singh, D G training R P Singh के साथ अन्य अधिकारी भी मौजूद रहे। तो वहीं आपको बता दें कि इसके बाद पुलिस लाइन में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पात्रों को पी एम आवास योजना के भवनों की चाबी भी सौंपी। दोनों जगह सी एम योगी ने कार्यक्रम को संबोधित भी किया।
प्रदेश में पहली बार मैंने पच्चीस जुलाई दो हज़ार अठारह को चौंतीस हजार रिक्रूट आरक्षियों के प्रशिक्षण का शुभारंभ करते हुए इतनी विशाल संख्या में एक साथ सभी प्रशिक्षकों से सीधे संवाद भी किया था। इस कार्यक्रम में प्रदेश के इकतीस केंद्रों में स्थापित वर्चुअल क्लासरूम तथा से सभी प्रशिक्षण केंद्र फेसबुक लाइव के माध्यम से भी जुड़े थे। वर्ष दो हज़ार अठारह में प्रदेश में पहली बार एक साथ लगभग तीस हजार रिक्रूट आरक्षियों का गुणवत्तापूर्वक प्रशिक्षण संपादित किया गया। इस प्रशिक्षण से प्रदेश की प्रशिक्षण क्षमता मात्र सोलह हजार एक सौ पचास होने के कारण पहली बार केंद्रीय पुलिस संगठन सी I S F, C R P F तथा देहरादून, रुद्रपुर तथा हरिद्वार स्थित उत्तराखंड के प्रशिक्षण संस्थानों में कुल आठ हजार एक सौ बयालीस रिक्रूट आरक्षियों को भी प्रशिक्षण प्रदान कराया गया। वर्ष दो हज़ार अठारह में भर्ती लगभग पच्चीस हजार रिक्रूट आरक्षियों का तीन जून दो हज़ार उन्नीस से प्रदेश के अंदर कुल बयासी छियासठ पुरुष व सोलह महिला प्रशिक्षण केंद्रों में तथा प्रदेश के बाहर केंद्रीय पुलिस संगठन सी I S F, C R P F तथा बी एस एफ के बारह प्रशिक्षण केंद्रों पर छह माह का आधारभूत प्रशिक्षण सफलतापूर्वक संपन्न कराया गया है। वर्ष दो हज़ार अठारह में भर्ती के शेष अठारह हजार रिक्रूट आरक्षी पी ए सी की छह माह का आधारभूत प्रशिक्षण दिनांक चौबीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस से प्रारंभ किया गया। गत वर्ष दो हज़ार बीस और वर्तमान वर्ष दो हज़ार इक्कीस में लगभग चालीस हजार पुलिस अधिकारियों व कर्मचारियों के विभिन्न आधारभूत प्रशिक्षण, पदोन्नति प्रशिक्षण एवं विशेष प्रशिक्षण कोर्स आयोजित कराए गए हैं।
साइबर अपराधों की रोकथाम हेतु प्रदेश के पांच प्रशिक्षण संस्थानों में प्रथम बार साइबर क्राइम प्रशिक्षण लैब की भी स्थापना की गई।
तो वहीं आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनावों के लिए महिलाओं को साधने के लिए कांग्रेस ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कुछ दिन पहले चुनाव में चालीस प्रतिशत टिकट महिलाओं को देने का ऐलान किया था। अब उन्होंने महिलाओं के लिए अलग से घोषणा पत्र भी जारी कर दिया है। प्रियंका गांधी वाड्रा ने सोशल मीडिया पर महिलाओं के लिए अलग से घोषणा पत्र जारी किया, जिसमें उन्होंने छात्राओं को स्मार्टफोन और स्कूटी देने का वादा किया और इसके साथ ही बुजुर्ग महिलाओं और विधवाओं को हर महीने एक हजार रुपए पेंशन देने का भी ऐलान किया। तो वहीं राजधानी लखनऊ में पूर्व केंद्रीय मंत्री और राजस्थान प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष सचिन पायलट ने एक प्रेस वार्ता की। सचिन पायलट के साथ कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू, राष्ट्रीय सचिव धीरज गुर्जर और राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया भी मौजूद रही। इस दौरान पायलट ने कैग घोटाले को लेकर कहा कि पूर्व सी ए जी ने हलफनामा देकर टू जी स्पेक्ट्रम घोटाले के संबंध में माफी मांगी है। पायलट ने कहा कि झूठे और मनगढ़ंत तरीके से पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह पर फर्जी आरोप लगाया गया था। पंद्रह सौ पेज के जजमेंट में लिखा है कि किसी प्रकार का कैग घोटाला हुआ ही नहीं। पायलट ने कांग्रेस और पूर्व पी एम मनमोहन सिंह को बदनाम करने का आरोप लगाया। पायलट ने उत्तर प्रदेश सरकार पर भी जमकर निशाना साधा।
History will judge me in all fairness. और आज उनकी कही हुई बात बिल्कुल सच आ रही है। स्पेक्ट्रम का कथित घोटाला, कोयले का कथित घोटाला, ये सब एक सोची समझी साजिश के तहत किया गया था। सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की गई थी, लोगों को भ्रमित किया गया। बी जे पी उसके तमाम जो संगठन उनके साथ काम करते हैं, उन्होंने भ्रमजाल एक बनाया, देश के अंदर एक माहौल बनाया भ्रष्टाचार को लेकर। और आप सब जानते हैं कि ओ पी सैनी जी की कोर्ट ने, अदालत ने सब पंद्रह सौ पेज का उनका जजमेंट है, उसको देखना चाहिए देश के लोगों को। उसमें लिखा है कि सरकार आरोप सिद्ध नहीं कर पाई, किसी प्रकार का कोई घोटाला था ही नहीं।
तो वहीं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने अगला विधानसभा चुनाव न लड़ने का ऐलान किया है। आजमगढ़ से सांसद अखिलेश यादव ने कहा कि वो छोटी पार्टियों से गठबंधन कर रहे हैं। राष्ट्रीय लोकदल के साथ गठबंधन और सीटों के बंटवारे पर अभी बात करनी बाकी है। इससे पहले हरदोई में अखिलेश यादव ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पर युवा सोच को न समझ पाने का तंज कसा। तो वहीं अखिलेश के इस ऐलान के बाद सियासी गलियारों में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। इधर अखिलेश ने भाजपा पर समाज में जाति और धर्म के आधार पर भेदभाव फैलाने का भी आरोप लगाया।
तो वहीं आपको बता दें कि बसपा से निष्कासित छह बागी विधायकों ने सपा का दामन थाम लिया है। उनमें धौलाना हापुड़ से बागी विधायक असलम अली चौधरी भी शामिल हैं। उनका कहना है काशीराम जी ने जो प्लेटफॉर्म तैयार किया था वो गरीब तबके के लोगों को बढ़ावा देने का था, जिस पर बसपा अब खरी नहीं उतर रही। असलम अली से A1TV के संवाददाता आयुष अवस्थी ने की खास बातचीत।
बसपा से निष्कासित छह बागी विधायकों में से एक बागी विधायक धौलाना हापुड़ से असलम चौधरी जी हमारे साथ हैं। मैं इनसे जानेंगे कि क्या कारण था जो बसपा ने इन्हें निष्कासित कर दिया। सर, a1TV में बहुत बहुत स्वागत।
मैं आपका धन्यवाद करता हूँ, शुक्रिया करता हूँ आपका और आपके चैनल। फिर सबसे पहले मैं कहना चाहता हूँ कि परसों तक हम बागी थे, अब बागी नहीं, हम सपा के विधायक हैं।
सर, क्या कारण था जो आपने सपा बसपा छोड़ दिया, सपा का दामन?
बसपा के छोड़ने के लिए ये कारण था, बसपा की नीति और करनी और कथनी में फर्क हो गया। जिस तरीके से कांशीराम साहब ने प्लेटफॉर्म बनाया था किसान मजदूर का, मायावती जी उसके विपरीत जाने लगे। जो कार्यकर्ताओं का चुनावी हक होता है, छोटे छोटे चुनाव, उसमें भी उनका हक नहीं मिलता था। फिर हम बीजेपी के खिलाफ राजनीति करते हैं, बीजेपी के खिलाफ ये प्लेटफॉर्म बना था। मनुवादियों का जो प्लेटफॉर्म बीजेपी है उसके खिलाफ भी तो माननीय कांशीराम साहब ने प्लेटफॉर्म बनाया था। इस प्लेटफॉर्म पे दलित, मुस्लिम, गरीब, मजदूर, किसान अपने हक कहने की ताकत इस प्लेटफॉर्म से रखता था। अब इन्होंने जो बीजेपी से बार बार हाथ मिलाने का काम किया, बीजेपी से को का समर्थन लिया, बीजेपी को समर्थन दिया, इसी तरीके से राज्यसभा के चुनाव में इन लोगों ने बसपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी से तालमेल किया, हमने उसका विरोध किया। उसके बारे में हमारे विरोध करने पे उन्होंने हमें पार्टी से निष्कासित कर दिया।
सर, जिस तरह से आप बसपा में विधायक थे और आपके सामने समाजवादी से धर्मेश तोमर विधायक है, बसपा से आप उनको बुरी तरह से मात दिए, क्या लगता है सपा का दामन थामा है, वो भी आपके साथ हैं, क्या लगता है आपको टिकट मिलेगा?
धर्मेश तोमर स्वार्थी आदमी, खुदगर्ज आदमी है। जो उनके भाई के ससुर थे, चसुसर सुखबीर गहलोत, आज जो भी है उनकी देन है उन पर, उनके साथ धोखा किया। जैसे ही समाजवादी की सरकार हटी और बीजेपी की सरकार आई, उन्होंने बीजेपी का था, दामन थाम लिया। स्वार्थी आदमी को कभी कुछ मिलता नहीं। और रही बात उनकी, वो तो कहीं भी नहीं, तीसरे नंबर पे जब थे और समाजवादी के नाम पे जो उन्हें वोट मिल गया था वो था। अब कहीं कुछ नहीं है, न बीजेपी का कुछ है, न बसपा का कुछ है, अब तो सबका सुपड़ा साहब है।
धौलाना विधानसभा से विधायक जिन्होंने सपा का दामन थामा है और इन्होंने कहा है कि समाजवादी पार्टी एक बार फिर आ रही है।
तो भी साढ़े तीन सौ सीटों का। हाँ।
राजधानी लखनऊ से वीडियो सनोज के साथ आयुष अवस्थी।
तो वहीं आपको बता दें कि रामनगरी अयोध्या इन दिनों त्रेता युग जैसी सजी है। दिवाली से पहले अयोध्या की भव्यता देखते ही बन रही है। ऐसे में चारों ओर उल्लास का माहौल है। अपने राम के स्वागत में रामनगरी का कोना कोना आलोकित हो उठा है। दरअसल योगी सरकार के पांचवें दिव्य दीपोत्सव की शुरुआत आज हो रही है। मुख्य आयोजन तीन नवंबर को होगा। इस दिन मां सरयू का नौ लाख दीपों से श्रृंगार किया जाएगा। अयोध्या के नाम एक नया विश्व रिकॉर्ड बन जाएगा। इधर भव्य राम मंदिर निर्माण ने पांच दिवसीय दीपोत्सव की खुशी को कई गुना और बढ़ा दिया है। रामायण के दृश्यों के जरिए जन जन को राम की अनुपम झलक दिखाई दे रही है। गौरतलब है कि पांच दिन तक चलने वाले इस उत्सव का मुख्य आयोजन तीन नवंबर को होगा और इस दिन सी एम योगी सहित राज्यपाल, कई मंत्री और विदेशी मेहमान शिरकत करेंगे और पूरे रामनगरी में करीब बारह लाख दिए जलाए जाएंगे। इस बीच अकेले राम की पैड़ी पर ही नौ लाख दीप जलाने की तैयारी है। शेष तीन लाख दीप रामनगरी के अन्य स्थलों, मठ, मंदिरों पर जलाने की योजना है। बता दें कि उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा के गंगा तिगरी धाम पर कार्तिक पूर्णिमा पर ऐतिहासिक मेला आयोजित किया जाता है और इसी की तैयारियों का जायजा लेने के सिलसिले में जिलाधिकारी बालकृष्ण त्रिपाठी, विधायक राजीव तरारा और जिला पंचायत अध्यक्ष ललित तंवर ने अधिकारियों के साथ मीटिंग की। सभी ने तैयारियों में कमी देख नाराजगी जताई और इसमें और तेजी लाने की बात कही। जिला पंचायत अध्यक्ष ललित तंवर ने कहा कि तिगरी गंगा मेले को भव्य बनाया जाएगा। इस दौरान कोविड उन्नीस का ध्यान रखते हुए उन लोगों को मेले में जाने की अनुमति दी जाएगी जिनके पास कोरोना वैक्सीन लगने का प्रमाण पत्र होगा और जिन लोगों को कोरोना का वैक्सीन नहीं लगा है उन लोगों को वैक्सीन लगाने का काम किया जाएगा।
स्नान के लिए आता रहा हूँ और पिछले चार वर्षों में हम लगातार इस मेले को भव्य बनाने के लिए लगे हुए हैं। आदरणीय योगी जी ने इसको सरकारी घोषित करके पूरे क्षेत्र को, हमारे जनपद को सम्मान देने का काम किया। और इस बार चूंकि हमारे जिला पंचायत अध्यक्ष एनर्जेटिक हैं, जिलाधिकारी बहुत अच्छी सोच वाले व्यक्ति हैं, आ, मैं व्यक्तिगत रूप से यहाँ लगा हुआ हूँ ही, तो आप सभी के सहयोग से हम इस मेले को भव्य बनाएंगे और यहाँ पर जो सुविधाएं हैं वो जन जन तक पहुँचें और एक अच्छा संदेश समाज के अंदर जाए। जैसा कार्य भारतीय जनता पार्टी अपनी संस्कृति विचारधारा के लिए और अपने गंगा मैया हमारे बीच से होकर निकलती हैं, तो गंगा मैया का सम्मान हमारे केंद्र और राज्य सरकार दोनों ने बहुत अच्छे से किया, इसकी स्वच्छता के लिए काम किया है।
तो ये आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव नजदीक आते ही सभी पार्टियां जीतने के लिए जोर लगा रही हैं और इसी कड़ी में अयोध्या में समाजवादी पार्टी घर घर दीपोत्सव अभियान चला रही है। सपा नेता पंडित समरजीत ग्रामीण क्षेत्रों की गरीब महिलाओं के दिवाली का सामान बांट रहे हैं। यहां के बीकापुर के भरतकुंड के निषाद बस्ती में जाकर उन्होंने समाजवादी घर घर दीपोत्सव की शुरुआत की। समरजीत ने कहा कि जैसे प्रभु राम अपनी प्रजा के घरों में रोशनी लाते थे, उनका ही अनुसरण करते हुए गरीब जनता के बीच समाजवादी घर घर दीपोत्सव मनवाने का कार्य कर रहे हैं।
देखिए, प्रभु राम की नगरी में आज हम समाजवादी घर घर दीपोत्सव मनाने का काम कर रहे हैं, क्योंकि प्रभु राम के आदर्शों पे चलकर सबसे पहले प्रभु अपनी प्रजा को सदैव खुश रखते थे और उनको सम्मान देने का काम करते थे, तथा सबसे पहले दीपक वह अपने जनता के बीच जलवाने का काम करते थे। आज उसी को आदर्श मानकर हम प्रभु राम की नगरी अयोध्या में समाजवादी घर घर दीपोत्सव गांव-गांव मनाने का कार्यक्रम चालू कर दिया है। यह कार्यक्रम हमारा अनवरत चलता रहे।
तो वहीं उत्तर प्रदेश के एटा स्थित इफ्को किसान केंद्र पर डी ए पी खाद की कमी के चलते किसानों की लंबी कतारें देखने को मिल रही हैं। इस दौरान खाद लेने की आपाधापी में किसानों के बीच मारपीट भी हो गई। किसानों का कहना है कि यहाँ जिसका जुगाड़ है उसको आसानी से डी ए पी खाद मिल रही है, लेकिन सुबह से ही खाद पाने की आस में बैठे किसानों को खाली हाथ वापस भेजा जा रहा है। बढ़ती महंगाई और खाद की कमी से परेशान किसानों ने सरकार से गुहार लगाई है कि समय पर डी ए पी खाद उपलब्ध कराई जाए, जिससे वे दोबारा अपने जीवन को पटरी पर ला सके। तो वहीं उत्तर प्रदेश के हमीरपुर में पुलिस ने यातायात माह का शुभारंभ किया। पुलिस परेड ग्राउंड में विधायक युवराज सिंह और एस पी कमलेश दीक्षित ने रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। आपको बता दें कि इसमें स्कूली बच्चों ने शहर के मुख्य मार्गों से होकर रैली निकाली, साथ ही लोगों को जागरूक भी किया। इस मौके पर विधायक और एस पी ने जिले की जनता से सतर्क होकर वाहन चलाने की अपील की।
ये हर वर्ष की भांति नवंबर का पूरा माह डेडिकेटेड होता है यातायात के लिए और आज यातायात माह का शुभारंभ किया गया है। साड़ी की तरफ हम लोग जाएंगे। इसमें एक रैली, मोटरसाइकिल की रैली हम लोगों के द्वारा निकाली गई है, जिससे जन जागृति फैलाई जाएगी। लोगों को जो ट्रैफिक के नियम हैं, मोटर व्हीकल एक्ट के जो नियम हैं, उनके बारे में जागरूक किया जाएगा और जो नियमों का अनुपालन नहीं कर रहे हैं उनके विरुद्ध जो है समन की और चालान की कार्रवाई है वो की जाएगी।
तो वहीं उत्तर प्रदेश के बांदा में एस पी ने खुद छापेमारी कर भारी मात्रा में अवैध विस्फोटक पदार्थों का जखीरा पकड़ा है, जिसमें पंद्रह क्विंटल से भी ज्यादा पटाखे और भारी मात्रा में बारूद, सल्फर नाइट्रेट सहित अन्य सामग्री शामिल है। इस छापेमारी से विभागीय और पुलिस अधिकारियों में हड़कंप मच गया। हालांकि एस पी ने माल सहित मौके से एक आरोपी को भी गिरफ्त में ले लिया। आरोपी डंप का लाइसेंस लेकर पटाखा बनाने का अवैध कार्य कर रहा था। एस पी ने बताया कि आरोपी के पास भंडारण का ढाई सौ किलोग्राम का लाइसेंस था और इसके साथ ही इसने जहां भी सप्लाई की है वहां पर भी छापेमारी के निर्देश दिए गए हैं।
मर्दन नाका इलाके में एक अवैध पटाखा फैक्ट्री पकड़ी गई है। यहाँ पर मौके पर काफ़ी सारा जो बनाने का सामान है वो पकड़ा गया है। लगभग दस क्विंटल पटाखे पकड़े गए हैं और काफ़ी भारी मात्रा में बारूद और जो आपका सल्फर है, नाइट्रेट है, जो अलग अलग बनाने की सामग्री है वो यहाँ पर पाई गई है। ये बिना किसी लाइसेंस के व्यक्ति यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा था और मोहम्मद राशिद नाम है इसका। इसके पास स्टोरेज का लाइसेंस था, वो भी ढाई सौ किलो तक का, लेकिन ये यहाँ पर इलीगल ढंग से मैन्युफैक्चरिंग कर रहा था।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए A1TV. नमस्कार।